दोस्तों आज सुनते हैं एक भयानक चुडेल की कहानी जिसे सुनकर आपकी रूह कामप जाएगी विजय नगर राज्य में एक राजा थे उनके साथ बेटे थे और साथों राजकुमार बहुत ही प्रतापी और महान योध्धा थे अपने पिता की आग्या और राज्य को पालन करना वो धर्म मानते थे राजा उनसे अपनी सभी योजनाओं में पूर्ण रूप से भागीदार बनाते थे तथा उनको सभी युद्ध कोशल से परिपूर्ण से अपने समय में राजानी कई सारी युद्ध को जीता था कई सारे राज्यों पर अपना आधिपत्य स्थापित किया था इसलिए कई राज्यों पर विजय प्राप्त करने के बाद भी उसने वहां के राजा को उसका शासन लोटा दिया यह कहा जा सकता है कि वह राजा उतना ही प्रतापी था उसके राज्य में कोई भी दुखी नहीं था पूरा राज्य सुखी और शांती पूर्ण था लेकिन राजा ने अपने पुत्रों से जो कहा उससे वह डर गया बेटा तुम शिकार के लिए किसी भी ख्शेत्र में जा सकते हो लेकिन दक्षन की ओर मत जाना और अपने पिता की आग्या को सर्वत्तम मान कर राजकुमार सभी दिशाओं से शिकार करने आए लेकिन उनमें से राजा के छोटे राजकुमार बहुत बुद्धिमान थे या यूं कहूं कि वे बहुत शरार्ती थे मानवी ये आदेशों की अवहिलना करना उनकी आदत थी लेकिन धीरे धीरे ये आदत बढ़ती गई और एक दिन उसने शाम को अपने भाईयों को शिकार में व्यस्त रखा और कुछ ही समय में उसने उन्हें बता दिया कि भाई मुझे लगता है कि उसके पिता ने हमें अनुमती नहीं दी केवल दक्षन की ओर जाने के लिए क्योंकि उस तरफ उसके पिता का कोई शत्रू होगा जो उससे अधिक शक्तिशाली होगा और उसके पिता उससे हार गए होंगे इसलिए वह हमें वहां नहीं जाने देगा इसलिए उसके बड़े भायों ने शुरुआत की आपस में बातचीत करने लगे और छोटे भाई की बात को सच मान लिया पिताजी ने हमें सभी देशों में जाने की अनुमती दी है लेकिन उन्होंने हमें दक्षिन की ओर क्यों नहीं जाने दिया वो दक्षिन दिशा जहां हम नहीं जा सकते और भायों ने कहा कि हम एक बार बाबा को क्यों नहीं बताते और आओ हम सब दक्षिन की ओर शिकार करें फिर देखें कि वहां क्या है जो हमारे साथों भायों से अधिक शक्तिशाली है इसलिए पापा वहां जाने से मना करते हैं और हम सोचते हैं कि इस दुनिया में ऐसे दुश्मन भी होंगे लेकिन जब हम वहां जाएंगे तो हमें पता चलेगा साथों भायों ने यह निर्ने लिया और उस दिन सभी ठक कर आराम करने के लिए अपने महल में आ गए सभी जल्दी उठे और तयार हुए और शिकार पर जाने का फैसला किया और अपने पिता से कहा कि शाम को आना शायद थोड़ी देर हो सकती है लिए तुम हमारी चिन्ता मत करो क्योंकि एक अमुक देश का राजकुमार भी हमारे साथ शिकार खेलने आ रहा है क्योंकि हम सब मित्रों और भाईयों की तलाश में जाएंगे साथ में इसलिए हम अकेले जाना चाहते हैं मंत्रियों के साथ नहीं और सेना का कोई भी आदमी हमारे साथ जाएगा राजा ने कहा ठीक है बेटा कोई बात नहीं देर मत करो हम जल्द से जल्द महल लौट आएंगे फिर उसने अपने पिता को प्रणाम किया और सातों भाई महल से निकल गए और मिलकर एक योजना बनाई ताकि कोई उनके पास ना आ सके सातों भाईों ने अपने घोडे एक पेड से बांदे और भेश बदल कर निकल पड़े लेकिन वहां जंगल के अलावा कुछ भी नहीं था कोई गाव नहीं था कोई घर नहीं था यहां तक कि किसी व्यक्ति का नामों निशान भी नहीं था फिर सातों राजकुमारों ने कहा यह तो पूरा का पूरा क्शेत्र ऐसा है जैसे यहां कोई प्यासा तडब कर मर जाए तो पानी भी ना मिले मंजिले भाई ने कहा तुम सबते कह रहे हो भाई मुझे तो प्यास भी लग रही है और पास में पानी भी नहीं ला पाए हम तो तो बड़े भाई ने कहा छोटे अनुच क्यों ना आप किसी उंचे वरिक्ष पर चड़ कर देखें कि कोई गाव या घर है भी या नहीं इस पर दूसरे भाई ने कहा हाँ भाई देखो तो सही शायद कोई सहायता ही मिल जाए जिससे हमारी प्यास मिट सके बड़े भाईयों क के कहने पर छोटा भाई सबसे उंचे पेड़ पर चड़ गया और देखा कुछ दूरी पर मिट्टी और खप्रेल से बना एक घर है और उसके सामने एक कुआ है और शाम होने के कारण वह चलने लगा उस घर से हलकी सी रोशनी आ रही थी जिसे देखकर छोटे भाई की आखो में चमक आ गई और उसने अपने भाईयों से कहा भाई यहां कचुए का घर है यहां से कुछ ही दूरी पर सामने एक कुआ भी है और मैंने देखा कि शायद वहां कोई रहता था क्योंकि उस घर से दीपक की रोशनी आ रही थी यह सुनकर थोड़ी देर के लिए सभी की थका की ओर चल पड़े जाते-जाते वे उस घर के सामने जाते हैं और वहां देखते हैं कि कुए में बहुत सारा पानी है उस कुए के पास उनके पास पानी निकालने के लिए एक बाल्टी है लेकिन वहां कोई रसी नहीं है इसलिए बड़ा भाई छोटे की मदद करता है और कहत करो भाई के कहने पर छोटा भाई उस कमरे का दर्वाजा खट-खटाने लगा तो एक खूबसूरत लड़की ने आकर दर्वाजा खोला और पूछा कि आप कौन है कुए के पास एक बाल्टी है लेकिन रसी नहीं है कृप्या रसी ताकि हमें पानी मिल सके लड़की ने कहा मैं पहले अपनी बड़ी बहन को दूंगी उसने कहा उसकी बड़ी बहन आई और बोली भाई हम सब एक साथ रास्ता भटग गए हैं इसलिए कृप्या हमारी मदद करें और पानी पियें तब बड़ी बहन ने कहा हम एक शर्त लगाते हैं यदि तुम स्विकार करोगे तो हम अगर आपको हमारी शर्ते मन्जूर हैं तो आप पानी पीकर आराम कर सकते हैं और खाना खा सकते हैं लेकिन अगर आप हमारी शर्ते नहीं मानेंगे तो आपको यहां से कुछ नहीं मिले गा छोटा राजकुमार अपने भाईयों के पास आया और बोला भाई उस घर में दो बहने हैं लेकिन वह कुछ शर्टे लगा रहा है अगर हम उसकी बात माने तो उसने कहा कि वह हमें भी खाना देगा लेकिन हमने उसकी शर्ट नहीं मानी तो सभी भाई बहुत प्यासे थे सभी भाई ठक गए थे इसलिए उन्होंने छोटे भाई से कहा प्रिया अनुझ तुम जाओ और उन्हें बताओ कि हमने उनकी प्यास बुझाने के लिए उनकी सभी शर्टें स्वीकार कर ली है या आदेश कहकर छोटा भाई उन कन्याओं के पास आया उसने कहा मेरे भाईयों ने तुम्हारी सारी शर्टे मान ली हैं बताओ तुम सब क्या चाहते हो